दुनिया की ऐसी रहस्यमयी जगहें जहां जाने से वैज्ञानिक भी घबराते हैं। नंबर सात, लीना पिलर्स रशिया। इंसान पृथ्वी पर कई हजार साल से रहता आ रहा है और इन सालों में इंसान में काफी ज्यादा बदलाव हुआ है। ये वो जगह है जहां इंसानों के जीवन की शुरुआत हुई है। 2012 में इस जगह का नाम WORLD हेरिटेज लिस्ट में भी आया था। ये जगह लंबाई में 25 मील तक फैली हुई है, जो बहुत ही ज्यादा रहस्यमयी लगती है और इस जगह को देखकर कोई भी हैरत में पड़ सकता है, क्योंकि यह है ही बहुत ज्यादा अविश्वसनीय। नंबर छह, लेक अंजिकुनी। रहस्य से भरपूर जगहों में एंगिकुनी झील भी है। इसके किनारे बसा गांव अपने आप में राज्य है। बताते हैं कि 1930 में एक दिन इस गांव के सारे लोग अचानक गायब हो गए। लाबेल नाम का शख्स जब इस गांव में आया तो उसने देखा कि घर के चूल्हों पर खाना बनाने के लिए रखा हुआ था। हर घर में काम अधूरे पड़े थे तो लाबेल को लगा कि लोग कहीं गए होंगे और वापस आएंगे। हालांकि इस गांव में रहने वाले 2000 लोगों में से किसी भी व्यक्ति की पता आज तक नहीं चल पाया है। नंबर पांच, होया बात्सियू। इस जगह को दुनिया के सबसे डरावने जंगलों में से एक माना जाता है। यह ट्रांसिल्वानिया में है। इसके बारे में यहाँ पर बहुत सी कहानियां भी प्रसिद्ध हैं। इस जंगल में पेड़ मुड़े हुए और टेढ़े मेढ़े हैं जो कि डरावने दिखाई देते हैं। जो भी इस जंगल में घूमने आता है वह इस जंगल में डर से नहीं जा पाता। कुछ लोग जो यहाँ घूमने आए वह कुछ देर के लिए को गए, लेकिन किसी को कुछ याद नहीं रहा कि वह कहाँ गायब हो गए थे। लोगों का कहना है कि इस जंगल में भूत हैं। यहाँ पर लोगों को अजीब सी आवाजें भी सुनाई देती हैं, जिसके बाद से लोग जंगल में पांव तक नहीं रखते। नंबर चार, द स्लीपिंग विलेज। कजाकिस्तान में कलची नामक एक ऐसा गांव है जहां लोगों के साथ एक बड़ी ही रहस्यमयी घटना घटित हो रही है। इस गांव में लोगों को कभी भी कहीं भी अचानक से नींद आ जाती है। उनकी यह नींद कुछ घंटों के लिए या कुछ महीनों के लिए सोए रहते हैं। इस बीमारी के कारण इस गांव को स्लीपी हॉलो भी कहा जाता है और यह बीमारी इस गांव में लगातार बढ़ती ही जा रही है। इस बीमारी का पता यहां पर 2010 में लगा था। लगभग 14% लोग इस बीमारी की चपेट में आ चुके हैं। नंबर तीन, ले लोयों। स्विट्जरलैंड के जंगलों में लोगों को कुछ अजीब तरह की चीज दिखाई दी। यहाँ के लोगों को लकड़ी के जंगलों में मिलिट्री के कपड़े पहने और मुंह पर गैस का मास्क लगाकर एक आदमी दिखाई देता है, जिससे यह जगह डरावनी हो गई है। यहाँ के लोगों का कहना है कि 10 सालों से यहाँ लकड़ी के जंगलों में रोज एक आदमी घूमता है जिसे ले लोयोन कहते हैं। वह किसी से कुछ नहीं बोलता, बस लोगों को घूरता रहता है और चुपचाप चला जाता है। लोगों का कहना है कि बच्चे भी अब उस जंगल में खेलने के लिए डरते हैं, लेकिन वह किसी को कोई हानि नहीं पहुंचाता। नंबर दो, नूनावट सिटी। कनाडा एक बहुत ही खूबसूरत देश है। यहाँ काफी संख्या में भारतीय रहते हैं। कनाडा के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में मौजूद है नुनावुत शहर। ये शहर की खूबसूरती को देख लगता है जैसे प्रकृति ने सारा प्यार इसी पर उमड़ दिया है। कनाडा के इस शहर में लगातार दो महीने तक सूरज डूबता ही नहीं। वहीं ठंड के मौसम में यहाँ तीस दिन तक केवल रात रहती है और सूरज छिप जाता है। और यही सब कारण इस शहर को सबसे ज्यादा अजीब बना देते हैं, क्योंकि आप खुद ही सोचिए, एक ऐसी जगह जहां पर पूरे एक महीने तक सूरज ना दिखाई दे, कितना रोमांचक होता होगा इस तरह की किसी जगह पर रहना। नंबर एक, यागांटी टेंपल। भारत में ऐसे मंदिर कम नहीं हैं जो विज्ञान को चुनौती देते हैं। इन्हीं में से एक है आंध्र प्रदेश के कुरनूल स्थित यगंती मंदिर। यह चर्चा में अपने रहस्यों के कारण रहता है। यहाँ के नंदी का आकार हो या गोपुर में बने जलकुंड की धार, इस मंदिर से जुद्धे रहस्य अब भी विज्ञान को चैलेंज कर रहे हैं। इस मंदिर में स्थापित पत्थर की नंदी प्रतिमा का आकार लगातार बढ़ने का दावा किया जाता है। हर साल इस नंदी का आकार बयाराच जाता है। कई बुद्धिजीवी और वैज्ञानिक यहाँ शोध कर चुके हैं, पर यह अब तक रहस्य है। सिर्फ नंदी ही नहीं, यगंती मंदिर के कुंड भी रहस्य हैं। राजगोपुर के बीच बने कुंड में पानी मुख्य मंदिर की ओर से प्रवाहित होता है। लगातार शिवलिंग के नीचे से पानी निकल रहा है, जो रहस्य बना हुआ है। अब यहाँ तक Video देख ली है तो फिर Video को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। धन्यवाद।